Characteristics of gifted and talented children. Gifted और टैलेंटेड चिल्ड्रन की क्या ट्रेट्स होती हैं, क्या एबिलिटीज़ होती हैं जिसकी वजह से वो Gifted कहलाते हैं या वो टैलेंटेड कहलाते हैं। तो कैरेक्टरिस्टिक्स में जो बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, लेकिन हम उनमें से कुछ को ग्रुप्स करके आपके सामने इसलिए पेश कर रहे हैं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो इन दोनों के बारे में, Gifted और टैलेंटेड के बारे में जो है वो क्लियर हो। Gifted जो है वो अपनी इनेट एबिलिटीज़ के साथ Gifted कहलाता है और टैलेंटेड जो है वो ख़ास सर्कमस्टेंसेस के अंदर स्किल्स हासिल करके, एक्सपीरियंस हासिल करके, हार्ड वर्क करके जो है वो अपना मुकाम हासिल करता है। और he or she has intelligence but not superior like gifted child, that the gifted child has innate intelligence that can be you know superior as compared to other humans. तो बाज़ बच्चे, अच्छा अब इनमें बड़ा वेरिएशन पाई जाती है। ज़रूरी नहीं है कि दो Gifted बच्चे आपके सामने बैठे हैं तो उनकी जो हैबिट्स या उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो सेम होंगी। They have difference in characteristics. हर एक जब बच्चा दूसरे से मुख्तलिफ है तो Gifted और टैलेंटेड भी एक से दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स उनकी ये हैं कि उनमें इंटेलिजेंस बहुत ज़्यादा होती है और उनकी जो ये सिस्टम मेकर होते हैं और जनरली सिस्टम्स को चैलेंज करने वाले होते हैं, फॉलोअर्स नहीं होते बल्कि मास्टरमाइंड्स होते हैं, आइडियाज़ जो है नए नए क्रिएट करने वाले होते हैं, यूनिक आइडियाज़ दुनिया को देने वाले होते हैं। और सोशल एडजस्टमेंट इनकी इसलिए कम होती है कि इनकी पर्सनैलिटी जो है वो एक्सटर्नली रिलेशंस मेक करने वाली नहीं होती लोगों के साथ इतना ज़्यादा, क्योंकि आम लोग जो हैं उनकी इंटेलिजेंस के साथ इनकी इंटेलिजेंस का मैचअप नहीं होता, जिसकी वजह से इनको आम लोगों की बातों के साथ ये एग्री नहीं करते ज़्यादातर। तो लोग इनको बाज़ औक़ात बड़े नेगेटिव कमेंट्स भी देते हैं और पागल, खपती, इस किस्म के हम अल्फाज इनके लिए अदा करते हैं। लेकिन बेसिकली वो अपनी हायर इंटेलिजेंस की वजह से एक दस स्टेप्स आगे की बात आपको सुना रहे होते हैं, जो आपके लिए जो है वो फैंटेसी है या ग्लैमरस वर्ल्ड है, लेकिन उनको जो है वो जो समझ आ रही होती है कि इस काम को जो आज हम शुरू करेंगे तो दस साल के बाद जो है इसकी न्यू शेप क्या होगी। तो हर आदमी इमेजिन नहीं कर सकता इतनी पीक पे जाके। लेकिन जो Gifted और टैलेंटेड बच्चे हैं इनमें यही टैलेंट और गिफ्टनेस अल्लाह ताला ने दी है कि ये हर एक सिचुएशन जो है उसको एक्सट्रीमली जो है अंडरस्टैंड करते हैं और सिस्टम जो है उसको इंट्रोड्यूस कराते हैं। अच्छा, इसमें इनको जो है सरप्राइजिंगली जो है इमोशनल डेप्थ भी होती है, they are very sensitive, लेकिन ये इमोशनल डिस्टर्बेंस भी इनमें बहुत होती है because they are not you know.
Those people who can uh, adjust well with the society, whatever the society is introducing the system, and they will agree and they will you know fit in, because they always see that uh, many wrong things are going in the society. So they always you know think about that. They are deep thinker basically. So they will always bring a new solution for the problem, and uh, they are actually the blessing for the society. And strong sense of curiosity भी इनमें होती है, हर चीज़ का तजस्सुस होता है। बचपन में बच्चा, हर एक बच्चा आपको नज़र आ रहा है कि वो हर चीज़ को देखना चाह रहा होता है। वो तो अपनी सेंसेस की मदद से चीज़ों को अंडरस्टैंड करता है। एक नेचुरल डिज़ायर है हर बच्चे की, लेकिन इनमें कुछ एक्सट्रीम डिज़ायर होती है। ये हर एक सिस्टम जो है उसको तोड़ के देख के, इसलिए हम कहते हैं वो बच्चे जो टॉयज़ को तोड़ के देखना चाहते हैं, they are called intelligent. शरारत भी हमेशा इंटेलिजेंट दिमाग से होती है, क्योंकि शरारत का मतलब है कि they they have a new idea. और ऐसे बच्चे अगर आप इनको फ़ारिग बिठाएंगे तो ये आपके लिए जो है ये तबाही का बायस भी बन सकते हैं, क्योंकि इनके पास इतनी इंटेलिजेंस होती है, ये उसकी यूटिलाइजेशन चाहते हैं। जब इनको कोई आउटलेट नहीं मिलता तो ये आपके घर की सारी चीज़ों को तोड़ने फोड़ने भी लग जाते हैं। तो उससे भी अंदाज़ा होता है कि बच्चा जो है वो आउटलेट चाह रहा है। तो अगर ऐसे ज़हीन बच्चों को हम कहीं इन्वॉल्व कर दें किसी एक्टिविटी में, तो ये बेहतरीन एक काम जो है वो करने वाले होते हैं। तो इनका हल यही है इनकी डिस्टर्बेंस को बैलेंस करने के लिए कि आप इनको जो है फ़िज़िकल एग्जर्शन और साथ ही इनको किसी जैसे ये पज़ल वाली जो गेम्स होती हैं और ये जो सिस्टम्स को जोड़ने वाली नई नई शेप्स बनाने वाली, ये इनके लिए बड़ी फ़ायदेमंद गेम्स होती हैं। इसमें वो घंटों बैठ के बिज़ी रहते हैं और चूँकि एक नई चीज़ बनाना जो है वो इनकी ख्वाहिश होती है और वो इनके इनको आसान लगती है, बजाय एक फॉर्मल चीज़ जो है वो इनके लिए बोरिंग है। इसी तरह से जो फॉर्मल एजुकेशन है वो भी इनके लिए बोरिंग है। ये बड़ी जल्दी क्लास में अपने काम ख़त्म कर लेते हैं और टीचर्स इनको मिसअंडरस्टूड करते हैं और वो समझते हैं कि ये बच्चे जो हैं ये बिल्कुल स्लो लर्नर हैं, या तो ये टीचर की बात को फॉलो नहीं करते क्योंकि इनको बहुत बात उनकी बड़ी बोरिंग लग रही होती है। तो एक्सट्रीम इंटेलिजेंस को पहचानने के लिए पेरेंट्स और टीचर्स को ख़ास जो है वो ऑब्जर्वेशन करनी चाहिए इन बच्चों पे, ताकि इनकी ट्रेट्स का जो डिफरेंस है टैलेंटेड और Gifted की, अगर वो समझ जाते हैं तो ये बच्चे हमारे सिस्टम, हमारे घर के लिए और हमारे मुल्क के लिए एक बहुत बड़ी जो है वो ब्लेसिंग और गिफ्ट हो सकता है अल्लाह ताला का, किसी भी सिस्टम को रन करने के लिए या सिस्टम को इंट्रोड्यूस कराने के लिए।